Hi friends, welcome to my channel MCBMcb. Friends, आज एक बहुत ही ब्यूटीफुल Aari maggum work के लटकन्स बनाएंगे नॉर्मल sewing needle को यूज़ करते हुए। फ्रेंड्स, इस लटकन्स को बनाने के लिए ये मैंने सबसे स्मॉल साइज़ के cutdana लिए हैं, सबसे स्मॉल साइज़ के golden beads लिए हैं। ये दोनों मैंने टेन टेन ग्राम्स लिए हैं। जरी थ्रेड, Silkthread और गोल्डन कलर का Cotton thread लिया है। नॉर्मल sewing needle में मैंने टू स्ट्रैंड्स ऑफ जरी थ्रेड ले लिया है। फ्रेंड्स, आज हम Aari work के latakans नॉर्मल sewing needle से बनाएंगे। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। सबसे पहले हमें जिस किसी भी शेप का हमें लटकन बनाना है उस शेप को किसी भी एक थिक कार्ड पे ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद इसी कार्ड को इस फैब्रिक के ऊपर इस तरीके से रखते हुए मार्कर की मदद से मार्क कर लेना है। उसके बाद नॉर्मल sewing needle में टू स्ट्रैंड्स ऑफ जरी थ्रेड लेके एक नॉट डाल लेना है। ये जो हमने मार्क किया हुआ है एग्जैक्टली इस मार्क के ऊपर से नीडल को पास करके स्लोली धागा हम इस तरीके से नीडल को पास करके छोड़ देंगे। फिर से हमें सेम प्लेस में से दोबारा से नीडल को पास करके स्लोली धागा छोड़ देना है। धागे को फिंगर में टाई साइड में पकड़ते हुए फिर से हमें थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे से नीडल को पास करते हुए धागा छोड़ देंगे। ये एक चेन स्टिच बन जाएगा। इस तरीके से हम नॉर्मल sewing needle से चेन स्टिच वर्क कर सकते हैं। फिर से थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास करके नीडल में धागा फोल्ड करते हुए इसे स्लोली खींच लेंगे। फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें ये जो हमने मार्क किया हुआ है, लटकन का जो शेप हमने ड्रॉ किया हुआ है, इस पूरे शेप पे वन लाइन चेन स्टिच हमें स्टिच करना है। इस जरी थ्रेड से वन लाइन चेन स्टिच हम स्टिच कर लेंगे। नेक्स्ट हमें two strands of cotton thread लेना है और एक नॉट डाल लेना है। ये जो हमने चेन स्टिच वर्क किया हुआ है इसके बिल्कुल नज़दीक से हमें इस Cotton thread को पास कर लेना है। ये देख सकते हैं, इस चेन स्टिच को टच करते हुए बिल्कुल नज़दीक से पास करके इसमें हमें थोड़े से cutdana इंसर्ट कर लेने हैं। जो हमने स्मॉल साइज़ के cutdana लिए हुए हैं इन्हें इंसर्ट करना है। उसके बाद जरी थ्रेड के बिल्कुल नज़दीक से ही वन लाइन fabric glue हमें अप्लाई करना है। Slowly one line fabric glue लगाने के बाद इस थ्रेड में जो हमने cutdana इंसर्ट किए हुए हैं इस fabric glue के ऊपर स्लोली इस तरीके से हमें स्टिक करना है। नीटली हमें थोड़े थोड़े से cutdana इस तरीके से स्लोली इस fabric glue के ऊपर स्टिक करना है। उसके बाद इसे दो मिनट ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद ये थोड़ा सा ड्राई हो गया है। नेक्स्ट हमें स्टार्टिंग के ये जो cutdana है इस यहाँ से सिर्फ दो cutdana में से नीडल को पास करके हमें इसे वन लाइन कंप्लीट करना है। इस कॉर्नर को नीट करते हुए यहाँ से हमें नीडल को पास कर लेंगे। जहाँ से स्टार्ट किया था वहाँ से नीडल को हमें बैक साइड लेना है। उसके बाद थोड़ी सी डिस्टेंस में से नीडल को पास करके इन cutdana को स्टिच करना है।
यहाँ पे हमें इनविजिबल स्टिचेस लगाने हैं और फिर से थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास करके इन cutdana को हमें अच्छे से स्टिच कर लेना है। इसी तरीके से हमें पूरा वन राउंड इन cutdana को स्टिच कर लेंगे। नेक्स्ट हमें इस cutdana के बिल्कुल नज़दीक से फिर से नीडल को पास कर लेना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे गोल्डन कलर का ही Cotton thread यूज़ करना है। इसमें हमें थोड़े से Aari work के बीड्स इंसर्ट कर लिए हैं और यहाँ पे हमें जैसा हमने पहले one line fabric glue apply किया हुआ है उसी तरीके से वन लाइन यहाँ पे भी fabric glue फिर से अप्लाई करेंगे। और अब नेक्स्ट हमें इस fabric glue के ऊपर ये जो हमने थ्रेड में Aari work के बीड्स इंसर्ट किए हुए हैं, स्लोली उसी शेप में हमें इन्हें स्टिक कर लेना है। जैसा हमने fabric glue लगाया हुआ है उस fabric glue के ऊपर ही one line complete Aari work के बीड्स स्टिक कर लेने हैं और इसे दो मिनट ड्राई होने के लिए छोड़ दिया है। नेक्स्ट हमें यहाँ से जहाँ से स्टार्टिंग किया हुआ है यहाँ से थोड़े से बीड्स में से नीडल को पास कर लेना है और वन लाइन कंप्लीट करना है। उसके बाद इस नीडल को हम फैब्रिक के बैक साइड लाएंगे और अब नेक्स्ट हमें थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास कर लेना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे ये जो Aari work के बीड्स हैं इनके बिल्कुल नज़दीक से ही नीडल को पास करना है, बिल्कुल भी ये दिखाई नहीं देना है। ये जो थ्रेड है गोल्डन कलर का ये बिल्कुल भी दिखाई नहीं देना है। इस तरीके से हमें इनविजिबल स्टिचेस लगाने हैं। ये जो हमने Aari work के beads complete one line stick किए हुए हैं इन सभी बीड्स को हमें थोड़े थोड़े से डिस्टेंस में से स्टिच करके इस सेकेंड लाइन को कंप्लीट करना है। नेक्स्ट हमें Cotton thread लेना है और एक नॉट डाल लेना है। उसके बाद ये जो Aari work के बीड्स हैं इनके बिल्कुल नज़दीक से नीडल को पास कर लेना है और अब नेक्स्ट हमें इस नीडल में थोड़े से cutdana इंसर्ट कर लेने हैं। उसके बाद one line fabric glue apply करना है। ये जो Aari work के बीड्स हमने स्टिक किए हुए हैं उसके बिल्कुल नज़दीक से ही एक लाइन fabric glue लगाएंगे। थोड़ा थोड़ा सा fabric glue लगाने के बाद इस fabric glue के ऊपर भी हमें फिर से ये जो cutdana है इन्हें स्लोली स्टिक कर लेना है। नीटली हमें इन्हें स्टिक कर लेना है। इस तरीके से हमें फर्स्ट लाइन में चेन स्टिच, सेकेंड लाइन में cutdana, थर्ड लाइन में Aari work के बीड्स और उसके बाद फोर्थ लाइन में फिर से cutdana इंसर्ट करके इन्हें स्टिच कर लेना है। और अब थोड़ी देर ड्राई होने के बाद थोड़े से cutdana में से नीडल को पास करके फर्स्ट लाइन कंप्लीट करते हुए इस नीडल को फैब्रिक के बैक साइड लेना है। उसके बाद जैसा हमने पहले cutdana और Aari work के बीड्स जो स्टिच किए हुए हैं उसी तरीके से हमें थर्ड लाइन में ये जो cutdana हमने स्टिक किए हुए हैं इन्हें भी हमें गोल्डन कलर के Cotton thread से इनविजिबल स्टिचेस लगाते हुए वन लाइन कंप्लीट स्टिच कर लेना है। यहाँ पे हमें थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे इन्हें स्टिच कर लेना है।
उसके बाद एक्सेस Cotton thread को हम कट कर लेंगे। लास्ट में हमें मिडल में से नीडल को पास कर लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें स्टोन कुंदन लिया हुआ है, इसके सभी साइड्स होल्स हैं, ये देख सकते हैं। दो साइड में से मैं नीडल को पास करके इस कुंदन को हमें, ये जो हमने बीड स्टिच किए हुए हैं इनके सेंटर में अच्छे से स्टिच कर लेना है। थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास करके इसके जो अनदर साइड जो होल्स हैं यहाँ से नीडल को पास करके इन्हें, सॉरी, इस कुंदन को अच्छे से स्टिक कर लेना है। इस स्टोन कुंदन के सभी साइड होल्स होते हैं, सो हमें कम्प्लीटली सभी साइड से नीडल को पास करते हुए इसे स्टिच कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें इसे बैक साइड से एक दो अच्छे से नॉट्स लगाते हुए एक्सेस Cotton thread को कट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट हमें eight strands of Silkthread लेना है और एक नॉट डाल लेना है। ये जो सेंटर में जो फैब्रिक है, साइड से वन साइड में से नीडल को पास करते हुए नीडल में एक स्मॉल साइज़ का मैट बीड इंसर्ट करना है। उसके बाद नीडल में इस तरीके से Silkthread के दो राउंड्स बनाते हुए थोड़े से डिस्टेंस में से हमें इस नीडल को बैक साइड लेना है। Silkthread को हमें थोड़ा टाइट पकड़ते हुए स्लोली छोड़ देना है। ये एक नॉट बन जाएगा, फ्रेंच नॉट बन जाएगा। फिर से हमें थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद नीडल में हमें एक स्मॉल साइज़ का गोल्डन बीड इंसर्ट करना है। और अब नेक्स्ट हमें ये जो Silkthread है, Silkthread के दो राउंड्स बनाते हुए थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को हमें बैक साइड लेना है, स्लोली धागा छोड़ देना है। ये एक नॉट बन जाएगा, ये देख सकते हैं इस तरीके से। और अब नेक्स्ट हमें फिर से थोड़े से डिस्टेंस में से नीडल को पास करते हुए इस नीडल में एक स्मॉल साइज़ का गोल्डन बीड इंसर्ट करते हुए फिर से हमें एक फ्रेंच नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें इस स्टोन कुंदन के सराउंडिंग हमें one bead one French knot बनाते हुए इस पूरे प्लेस को कंप्लीट करना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे हमें वन बीड ऐड करके उसके बाद इन Silkthread के दो राउंड्स बनाते हुए एक फ्रेंच नॉट बनाना है। इसी तरीके से ये जो ग्रीन कलर का जो फैब्रिक है, इस पूरे फैब्रिक को हमें फ्रेंच नॉट और बीड को ऐड करते हुए कवर कर लेना है। उसके बाद इसी तरीके का हमें एक और पैच बनाना है। उसके बाद ये जो पैचेस हमने जो बनाए हुए हैं, थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ते हुए इन पैचेस को हमें कट कर लेना है। फ्रेंड्स, अब ये देख सकते हैं मैंने एक और पैच रेडी कर लिया है और थोड़े से डिस्टेंस पे एक्स्ट्रा क्लॉथ छोड़ते हुए इसे कट भी कर लिया है। और अब नेक्स्ट हमें ये जो हमने चेन स्टिच वर्क किया हुआ है, इन दोनों पैचेस को अच्छे से मिलाते हुए ग्रीन कलर का Cotton thread लेना है।
और यहाँ पे थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे हमें हैंड स्टिच करना है। ये जो चेन स्टिच हमने वर्क किया हुआ है, इन दोनों साइड्स में चेन स्टिच के बिल्कुल नज़दीक से ही हमें थोड़ा थोड़े से डिस्टेंस पे हैंड स्टिच करना है। फ्रेंड्स, जो मैंने लटकन्स बनाए हुए हैं उन सभी videos का एक प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, उसका लिंक मैंने वीडियो के एंड में दे दिया है। ऑल्सो उनमें से जो लेटेस्ट लटकन्स हैं, क्रोशेट के लटकन्स हैं, उन सभी का लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है। आप आई बटन पे क्लिक कीजिए, वो सभी videos आपको इजीली मिल जाएंगे। और अब इसी तरीके से मैंने लेटेस्ट सारी kuchu tassels design, crochet के सारी kuchu tassels डिज़ाइन के भी अलग अलग प्लेलिस्ट बनाए हुए हैं, उनका लिंक मैंने वीडियो सॉरी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए, वो सभी videos आपको मिल जाएंगे। और अब नेक्स्ट हमें ये जो पैचेस हैं इनके थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे कट्स लगाने हैं। ये देख सकते हैं टू साइड्स हमें स्टिच कर लिया है और थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे कट्स लगाते हुए इसे हमें सीधे साइड टर्न कर लेना है। ये देख सकते हैं जरी थ्रेड जो हमने स्टिच किया हुआ है चेन स्टिच, उसके बिल्कुल नज़दीक से ही स्टिच किया है। और अब नेक्स्ट हमें ये जो एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है इसे इस तरीके से नीटली फोल्ड करते हुए यहाँ पे हमें ग्रीन कलर के Cotton thread से स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे जिस कलर का हमने फैब्रिक यूज़ किया हुआ है उसी कलर के Cotton thread से यहाँ पे इन दोनों पैचेस को मिलाते हुए स्टिच कर लेना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से स्लोली हमें स्टिच कर लेना है। इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। दोनों साइड जो चेन स्टिच है इस तरीके से नीटली फोल्ड करते हुए इन्हें हमें स्टिच कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें इस तरीके से पॉकेट बनाने के बाद इसमें थोड़ा सा कॉटन इंसर्ट कर लेना है। आप चाहो तो लेफ्ट ओवर क्लॉथ्स भी थोड़े थोड़े से पीसेस कट करते हुए इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। इसमें इस तरीके से डाल के इसे नीट करते हुए ये जो ऊपर साइड का ये जो फैब्रिक है इस फैब्रिक को भी नीटली फोल्ड कर लेना है। और उसके बाद यहाँ से भी हमें स्टिचेस लगाने हैं, अच्छे से नीटली हमें स्टिच करना है। और अब नेक्स्ट हमें डोरी लेना है। इस डोरी को ये जो हमने लटकन बनाए हुए हैं इसके सेंटर में से पास करना है। इस तरीके से स्लोली पास करने के बाद इस डोरी को भी इन पैचेस के साथ अच्छे से अटैच कर लेना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से इस डोरी को भी नीटली हम स्टिच कर लेंगे। उसके बाद ये पॉकेट कंप्लीट स्टिच कर लेना है।
और अब नेक्स्ट हमें इस डोरी को अच्छे से अटैच करने के बाद ये जो साइड वाला पार्ट है इसे भी स्टिच करते हुए एक्स्ट्रा ये जो Cotton thread है इसे कट कर लेना है फ्रेंड्स। और अब ये लटकन रेडी हो गया है। इसी तरीके से हमें एक और भी बनाना है फ्रेंड्स। अब ये लटकन कंप्लीट हो गए हैं। Aari maggum work के लटकन्स को हमने नॉर्मल sewing needle से बनाया हुआ है। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye bye.